Receiving the newborn. पहले बच्चे को सूखे तौलिए में लें। बच्चे को गर्म कपड़े में लेकर उसकी मां को दें। बच्चे की श्वसन क्रिया को दोबारा से चालू करें और एक शोल्डर रोल बना के उसके कंधे के नीचे रखें। बच्चे के मुंह और उसके नाक को सक्शन करें, साफ करें। म्यूकस एक्सट्रैक्टर होता है, उससे साफ करें। नाक और बच्चे के मुंह को साफ करें। Apgar score चेक करें। बच्चे की श्वसन क्रिया को सुचारू रूप से चालू करें। बच्चे की आंख को साफ करें सूखे कॉटन से सलाइन लेकर। बच्चे की नाभि को साफ करें। बच्चे की नाभि को स्पिरिट से चारों ओर से साफ करें। बच्चों के हाथों में आइडेंटिफिकेशन बैंड बांधे पहचान के लिए। बच्चे को मां के पास रखें। कंगारू मदर केयर के दौरान मां अपने बच्चे को सीने से लगा के रखती है, जो कम वजन का होता है। Fetal abnormality, cleft lip, spinal bifida, hydrocephalus. Hydrocephalus इसमें बच्चे के सिर में पानी भर जाता है। बच्चे का वजन चेक करें, ढाई किलो से ऊपर होना चाहिए। बच्चे को अच्छे से खिलाएं। बच्चे को उसकी माँ को दे ताकि बच्चा दूध पिए समय से। यह रेडिएंट वार्मर मशीन है जिसमें बच्चे को रखा जाता है उसे गर्माहट देने के लिए। इंजेक्शन विटामिन के जो बच्चों को लगाया जाता है। यह phototherapy मशीन है, इसमें ब्लू लाइट होती है और बच्चा यदि पाँच ग्राम से ज़्यादा उसमें बिलीरुबिन पाया जाता है तो उसके पीलिए को ख़त्म करने के लिए लाई जाती है उपयोग में। जन्म के तुरंत बाद बीसीजी का टीका लगाएं और टीकाकरण करें। आइडेंटिफिकेशन डेंजर साइन। माँ को स्वास्थ्य शिक्षा देना।
पीपीएच क्या होता है? डिलीवरी के बाद 500 ml से ज़्यादा अगर खून बह रहा है तो उसे पीपीएच कहते हैं। डिलीवरी के दौरान उपयोग में होने वाली दवाइयाँ और उनकी खुराकें, जैसे इंजेक्शन ऑक्सीटोसिन 10 इंटरनेशनल यूनिट एक लीटर डेक्सट्रोज में चलाई जाती है ताकि mother को डिलीवरी के दौरान कॉन्ट्रैक्शन हो। मेथार्जिन का इंजेक्शन एक एमएल का लगाया जाता है mother को इंट्रामस्कुलर, ताकि जब पीपीएच हो तो उस समय पर यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट कर सके। मैग्नीशियम सल्फेट, यदि mother को डिलीवरी के दौरान किसी भी प्रकार से दौरे पड़ते हैं तो एम जी एस फोर का इंजेक्शन लगाया जाता है। डिलीवरी के दौरान तुरंत इंजेक्शन टेटनस टॉक्सॉइड टीटी का इंजेक्शन mother को लगाया जाता है और साथ ही बच्चे को भी टीटी लगाया जाता है।